सो दोस्तों यहाँ तक हमने चीज़ें बना ली हैं, थोड़ा सा लाइट समझ लें और रेंडरिंग समझ लें हमारे लिए कैसे काम करती है, ठीक है। तो, अ, उससे पहले जो बची हुई चीज़ें उनको टेक्सचर कर लें ताकि हमें लाइट और रेंडरिंग में हमें बड़ी अच्छे से आसानी मिल जाए, है ना। तो हम जब रेंडर व्यू में काम करेंगे तो हमारा सिस्टम थोड़ा स्लो हो सकता है, तो आप सॉलिड व्यू में आ जाइए, सॉलिड व्यू या टेक्सचर व्यू में काम कर लीजिए। रोटेट करके विंडो को इतना खोल लीजिए आप कि आपको जो ना अंदर लाइट आती है थोड़ा दिखती जाए बड़े बाकायदा बढ़िया। तो हमने ये रोटेट किया और इसको भी रोटेट करा ताकि हमें लाइट का फ्लो मिल जाए। और ये देखिए आपने यहाँ से विंडो इतना ओपन कर लिया कि आपको बड़ी अच्छी लाइट यहाँ से अंदर आती हुई दिखेगी, ठीक है ना। ऐसा टेबल जो है हमारे पास बड़ी अच्छी टेबल है, और चेयर अगर हमको छोटी लग रही है तो चेयर को भी हम चाहें तो स्केल वगैरह करके इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं ताकि चेयर हमको थोड़ी बड़ी मिल जाए अच्छे से। ये अब ये चेयर हमको थोड़ा बढ़िया लुक दे रही है ना, ऐसा तो थोड़ा तिरछा रखा है हमने ताकि अच्छा लुक दे दे। ज़मीन के ऊपर मुझे टाइल्स का टेक्सचर लगाना है, तो आपने ज़मीन पे आ गए और टेक्सचर का फ्लो कैसे बनाया था आपको याद है, तो आपने यहाँ पे ये जो सर्कल दिख रहा है सर्कल पे क्लिक करा तो आपको टेक्सचर मोड में आ गया। न्यू पे क्लिक करेंगे तो ज़मीन के लिए एक नया टेक्सचर बन जाएगा। उसका कलर वाला चेंज करके देख लिए कि भाई ये टेक्सचर ज़मीन का ही है कि नहीं है। टेक्सचर का फ्लो तब दिखेगा जब मैं यहाँ पे सॉलिड के बाद टेक्सचर मोड पे आऊँगा तो मुझे दिख जाएगा कि हाँ यार ये हमने ज़मीन के लिए कुछ टेक्सचर चेंज कर लिया। बट ज़मीन के लिए हमको कलर से मतलब नहीं था, हम बेस कलर के बगल में यहाँ पे एक छोटा सा डॉट है ना उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इमेज ले आएंगे, इमेज टेक्सचर। ओपन पे क्लिक करेंगे और ढूंढेंगे हमारे पास कोई इमेज रखी हुई है क्या। तो ऑब्वियसली हमारा जो फोल्डर है जहाँ पे हम नॉर्मली टेक्सचर्स पे काम कर रहे थे हम वहाँ चले जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे टाइल्स नाम से टेक्सचर रखा है हमारे पास में। इस पाथ को मैंने कंट्रोल सी से कॉपी करा और कॉपी करने के बाद में मैंने ये ऊपर वाले एरिया में पाथ को कंट्रोल we से पेस्ट मार दिया। जैसे ही एंटर मारा तो हम उस जगह पहुंच जाएंगे जहाँ पे इमेज रखी हुई है। टाइल्स पे क्लिक करिए और आप ओपन इमेज करेंगे तो आप देखेंगे बड़ी अच्छे से यहाँ पर टाइल्स आपने लगा लिया आसानी से, ठीक है। इसी तरीके से मैं जो है मतलब बाकी चीज़ों पे भी कलर डाल दूंगा। जैसे मान लीजिए ये जो वॉल है ना मेरे पास में, उस वॉल के लिए मैंने न्यू पे क्लिक करा, नाम दे लेंगे तो अच्छा रहेगा। जैसे अपन ने दे दिया W A double L wall T E X T U R E texture. इससे याद रहता है चीज़ें कि अगर मैं इस ड्रॉप डाउन लिस्ट पे जाऊँ तो कौन सा टेक्सचर किस पर्टिकुलर सरफेस पे लगा है वो हमको याद रहेगा हमेशा, ठीक है ना। ऐसा तो अब वॉल के ऊपर गया और वॉल को मैंने हल्का सा जो ना ऑफ वाइट टाइप का शेड दे दिया तो ये बड़ा अच्छा फ्लो लग रहा है। ये टेबल है, इस पर हम वुडन टेक्सचर लगाएंगे और यहाँ पर हम इमेज लगाएंगे। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टास्क था इसलिए हमने इसको बाद में करा, ठीक है ना। ऐसा तो टेबल को सेलेक्ट करा और न्यू पे क्लिक करा हमने। न्यू पे क्लिक करके बेस पे आ गए और बेस पे आकर के हमने यहाँ से ले लिया इमेज टेक्सचर। इमेज टेक्सचर पे हमने ओपन किया और ओपन करके हम हमारे उसी पाथ को पेस्ट मारा जो पहले लिया था और एंटर मार दिया। ये एक वुडन टेक्सचर है जिसको जब हमने ओपन इमेज करा तो ये ऑब्वियसली यहाँ पर लग गया, ठीक है ना। लेकिन याद रखिए इसके यूवी सॉल्व करना ज़रूरी है, तभी ये परफेक्ट आएगा और अच्छा आएगा, ठीक है ना। तो अगेन हमने जो ना मतलब कॉर्नर से विंडो ऐसे खींच दी और ये जो सेकंड विंडो हमारे पास खुली ना, यहाँ पर हम ड्रॉप डाउन लिस्ट पे चले गए यूवी एडिटर के अंदर। ऐसा हमने बोला हमको यहाँ पर ऑब्जेक्ट का यूवी चाहिए। ऑब्जेक्ट की यूवी तभी देखते हैं जब हम एडिट मोड में आते हैं, ऐसा करके।
एडिट मोड में आ गए हमने, पूरे का पूरा ऑब्जेक्ट हमने सेलेक्ट करा ऐसे करके, और उसके बाद में अगेन आप क्या करोगे, टॉप व्यू से, फ्रंट व्यू से, राइट व्यू से, जहाँ से चाहो वहाँ से आप इस पर कुछ यूवीज़ लगा सकते हो। हमने बोला एक काम करो, आप यू प्रेस करो और आप इसको बता दो कि आपको क्यूबिकल प्रोजेक्शन अप्लाई करना है सबके ऊपर। तो बड़ा ही अच्छा क्यूबिकल प्रोजेक्शन यहाँ पर आ गया हर चीज़ को लेकर के। अब हमने बोला ठीक है, सब कुछ अच्छी बात है, और क्यूब के साइज़ को हम कुछ अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं, कुछ ऐसा जिससे पूरी सरफेस पे क्यूब लग गया। अब आप अलग अलग पार्ट को सिलेक्ट करिए, स्केल करके आप इसको जमाते जाइए ऐसा, तो आपको टेबल का एक पार्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। जी प्रेस करिए, इसको उठाकर कॉर्नर में रख लिए। फिर आपने इनको सबको सेलेक्ट करा, आपने एस करा, इनको भी स्केल कर लिया आपने। जी प्रेस करा, इसको भी आपने किसी कॉर्नर में रख लिया ऐसा करके। फिर आपने इनको सेलेक्ट सेलेक्ट करा, स्केल कर दिया या इनको भी अच्छे से ऐसा करके ये, और फिर जी प्रेस करा, इसको भी आपने किसी कॉर्नर में रख लिया। अच्छा, एस के साथ में जब आप जेड दबाएंगे ना, तो एस एंड जेड, तो आप किसी एक डायरेक्शन में इसको एस से हम इसको स्केल कर देंगे और वाई में किसी एक डायरेक्शन में हम इसको स्केल को ले जा सकते हैं, कुछ ऐसा ही है, थोड़ा छोटा कर देते हैं। फिर हमने एस करा और फिर हमने एक्स को लेकर थोड़ा ब्रॉड कर लिया, ऐसा कुछ ये। तो ऐसे आप टेक्सचर्स को अपने हिसाब से जमा सकते हैं और जी प्रेस करके इसकी पोजीशन डिफाइन कर सकते हैं कुछ इस तरीके से ऐसा, ठीक है। तो मुझे लगता है कि मैंने अपना मैक्सिमम पार्ट दे करके, ये देखो आप इसमें बड़ा ही अच्छा टेक्सचर हमने यहाँ पर अप्लाई करवा लिया है ना सरफेस के ऊपर। हम जब सेलेक्ट करेंगे फेस में जा करके तो हमें समझ में आ जाएगा कि कौन सा फेस हमारे लिए यहाँ पर टेक्सचर को लेकर के बना हुआ है। हमें लगता है टेबल का टॉप हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो हमने टॉप के ऊपर के जितने वर्टेक्स हैं, मतलब अगर मैं ऑब्जेक्ट मोड में नहीं जाऊँ, वर्टेक्स मोड में जाऊँ, सारे के सारे वर्टेक्स देख लूँ तो मुझे पता चलता है ये टेबल का मेरे लिए टॉप है ऐसा करके। सो मैंने बोला क्यों ना एक काम करते हैं, इसी को ड्रैग करते हैं। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसको ड्रैग करके ये सबको सिलेक्ट करा अपन ने, जी प्रेस करके हमने इसको ड्रैग करके बाहर ले लिया, कुछ ऐसा ही है, ठीक है ना ये। फिर हमने जेड प्रेस करके वायर फ्रेम में आ गए, सबको सेलेक्ट करा, सब सिलेक्ट हो गए। तो आप देख रहे हो मेरे पास ओवरलैपिंग वर्टाइसेस है यहाँ पर ऐसा करके ये, इन सबको सेलेक्ट करा और सेलेक्ट करके मैंने इनको भी जी प्रेस करके थोड़ा बाहर रख लिया ऐसा करके ये। क्यों? क्योंकि मुझे टेबल का जो टॉप है ना, इसको ड्रैग करके जी प्रेस करके यहाँ तक लाना है और इसी को एस प्रेस करके थोड़ा सा एक्स डायरेक्शन में ऐसा स्केल करना है ताकि मैक्सिमम एरिया हम इसका कवर कर सकें टॉप के ऊपर। बाकी जितनी चीज़ें ना इनको हम वहीं के वहीं प्लेस कर सकते हैं आसानी से। तो हमने बोला एक काम करते हैं कि जो रिमेनिंग पार्ट ये बचता है हमारे पास इतना, इसको सिलेक्ट करा हमने, या बाकी सबको, इन सबको भी हमने सिलेक्ट करा ऐसा करके, और पहले तो स्केल करके और छोटा कर लिया कुछ इतना ये ऐसा करके, और जी प्रेस करके हमने इनको यहाँ रख लिया ऐसा। इन सबको सिलेक्ट करा हमने और जी प्रेस करके नीचे लिया और इसको यहाँ पर प्लेस करने के बाद एस प्रेस करके थोड़ा छोटा कर दिया। देखिए ये यूवीज जो है ना, यूवीज डिफाइन करते हैं सरफेस के ऊपर ऑब्जेक्ट किस तरीके से चलेगा। इन्हें कभी ओवरलैप मत होने दीजिए एक दूसरे से, ये अलग अलग ही रहना चाहिए, ज़्यादा बेहतर है। नौ जब मैं यहाँ पे सॉलिड मोड में आ गया जेड प्रेस करके ऐसा मटेरियल प्रीव्यू में, तो आप देखेंगे बड़ा ही अच्छा मटेरियल इस सरफेस के ऊपर भी चढ़ गया है ना ऐसा।
अब यही टेक्सचर मान लीजिए मुझे विंडो के ऊपर अप्लाई करना है, तो आप ऑब्जेक्ट मोड पे आ जाइए और आपने इस टेक्सचर का एक नाम दे दिया wooden, W double O D E N wooden texture. अब मैं चाहता हूँ कि दोनों के दोनों जो मेरे पास में विंडोज़ है ना, इनको सिलेक्ट करा मैंने और ये ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाके मैंने क्लिक करा वुडन के ऊपर, तो मुझे इस पर जो है ना वुडन टेक्सचर आ जाएगा सबके ऊपर, ऐसा करके ये देख लो आप। ये हम थोड़ा सा जो है मतलब जेड प्रेस करके सॉलिड मोड में आते हैं, जेड प्रेस करके हम मटेरियल प्रीव्यू में आ जाते हैं, ऐसा करके ये। तो ये जो सरफेस है इसका नाम था W double O D wood T E X T texture, और इन दोनों सरफेस को पकड़ा मैंने ऐसा और ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाकर मैंने बोल दिया वुड टेक्सचर। तो इस सरफेस पे तो आ गया, इस पर रह गया। Select this surface, go to like wood texture, ऐसा। जो पिछले हमने वुडन नाम दिया था ना, वो हमने इस टाइल्स के टेक्सचर का नाम वुडन कर दिया, इसका नाम वुडन कर दिया, इसको नाम चेंज कर लो T I L E S tiles, ऐसा करके ये नाम चेंज हो गया है ना। ये अंदर की सरफेस को हम ग्लास कर सकते हैं और चाहे तो अलग से सिलेक्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए भी हमें उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसको देखना। हमने ये जो फ्रेम है ना, इस फ्रेम को भी पकड़ा हमने और इसके ऊपर भी ड्रॉप डाउन लिस्ट में जाके वुडन टेक्सचर लगा दिया, देखो लग गया ऐसा। बट इसके अंदर की सरफेस से मुझे एक अलग टेक्सचर चाहिए था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस का साइन पे क्लिक करके एक और नया मटेरियल टाइप लेके न्यू पे क्लिक करेंगे तो एक और नया टेक्सचर आ जाएगा। देख रहे हो आप यहाँ पर ये अभी जो नया मटेरियल टाइप आया ना, इसका नाम कर देता हूँ मैं image, I M A G image, ऐसा। तो अब मैं इमेज नाम क्यों दे रहा हूँ इसका, क्योंकि मैं यहाँ पर क्या करूँगा, बेस कलर पे जा करके बाहर से इमेज ले आऊँगा, इमेज टेक्सचर, ठीक है ना। ओपन करेंगे और हमें यहाँ पर जो है एक सीनरी मिल जाएगी। पेस्ट मारते हैं अपन, एंटर मारते हैं, ये देखो सीनरी मिल गई। ओपन इमेज कर दो, सीनरी यहाँ पर लग गई, पर लगी नहीं अभी तक। तो आप क्या करोगे, आप जब इसको डबल क्लिक करोगे ना तो ये सीनरी आप यहाँ पर अप्लाई करा पाओगे। Select this surface, go to edit mode, select this face, go to face and then select this face, और उसके बाद आपने बोला इमेज लग जाओ इस पर, तो आपने इमेज पे क्लिक कर दिया। तो जैसे आप इमेज पे क्लिक करोगे तो ये इमेज इस पर अप्लाई हो जाएगी, आपको असाइन पे क्लिक करना होगा। तो ये देखो इमेज यहाँ पर आ गई ऐसा, है ना। और इधर देखोगे ना तो आपका प्लेन बड़ा छोटा सा है यहाँ पर और इमेज बहुत बड़ी है। तो सिलेक्ट करो इसको, आप जी प्रेस करके आप इसको बीच में रख लो और उसके बाद फिर से आप एस प्रेस करो, इसको इतना स्केल कर लो कि मैक्सिमम एरिया आपका कवर हो जाए। आप देख रहे हो ये वर्टिकल आ रही है, कोई बात नहीं, आपने आर प्रेस करा, रोटेट करा, कंट्रोल दबा लो, ऐसे करके आप रोटेट कर लो वर्टिकल यूँ, फिर एस प्रेस करो और एस प्रेस करो थोड़ा छोटा कर लो, एस के साथ में एक्स दबा दो तो आप इसको ऐसा कुछ प्लेस कर सकते हो। तो ये बड़ा ही अच्छा और इंटरेस्टिंग वे है हमारे पास में, किसी भी सरफेस को यूवीज़ की मदद से हम पूरा टेक्सचर जमा सकते हैं उसके ऊपर ऐसा। तो अभी आप देखोगे तो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पे सीनरी का फ्लो मिल गया अच्छे से, है ना। तो मुझे लगता है कि आपने लगभग यहाँ पर एक पूरा सीन को जमाना सीख लिया। अब फाइनली आप कैमरे के व्यू से अगर देखना चाहोगे तो आप गए व्यू, देन आपने बोला कैमरा और आपने बोला एक्टिव कैमरा, तो आपका कैमरे का व्यू यहाँ लगा हुआ है। अब आपने हल्का सा ही मान लो अपने व्यू पोर्ट को घुमाया तो आप कैमरे से बाहर निकल के आ गए। ऐसा कोई तरीका बताओ कि मेरा कैमरा भी रोटेट हो जाए साथ साथ।
तो उसके लिए आप क्या करोगे, बहुत अच्छा तरीका है कि व्यू में गए, जब भी आप यहाँ पे कैमरे पे जा रहे हो उसके बाद में आप देखो यहाँ पे एक बड़ा छोटा सा डॉट दिखता है, दिख रहा है आपको यहाँ पर ये? आपने इस पर क्लिक करा, देन व्यू पे क्लिक करा और व्यू को बोला कैमरे के साथ जुड़ जाए ना, कैमरा टू व्यू जोड़ दिया इनको। तो अब मैं क्या करूँगा, जब इसको रोटेट करूँगा तो कैमरा रोटेट हो रहा है मेरे पास में ऐसा, और मेरे पास में एक रेंडर का सीन रेडी हो रहा है। शिफ्ट दबा के इसको जमा लो कि आपका कितना एरिया जो है रेंडर होना चाहिए इज्जत से, ऐसा करके ये मैंने बोला भाई ये सीन मुझे बड़ा सही लग रहा है फाइनली। तो दिस लुक्स प्रीटी कूल। आप ये जो व्यू वाली विंडो इसको ड्रैग करके वापस बंद कर दो ऐसे करके, and that is your final view that जो आप रेंडर में चाहते हो।
और अब फाइनली रेंडर आउटपुट निकालने के लिए या तो आप जो ना व्यू पोर्ट पे रेंडरिंग का बटन है वो क्लिक करेंगे ना तो आपको जो है अपना एक आउटपुट स्क्रीन पे दिख जाएगा। अब यहाँ पे जो ना लाइट ज़्यादा है नहीं, तो आप क्या करोगे, लाइट अप्लाई कर दोगे ताकि आपका लुक आ जाए।
और आप इससे बाहर निकल आओ। बाहर निकलने के लिए आपने क्या बोला, आप वापस यहाँ से बाहर निकले और आपने इस कैमरा टू व्यू को ऑफ कर लिया। ये देखो आपका कैमरा टू व्यू ऑफ करते ही जब आप कैमरा घुमाओगे तो आपका कैमरा यहाँ पर प्लेस रखा हुआ है, ठीक है ना। ऐसा आपने बोला जो एग्जिस्टिंग लाइट है ना उसको पकड़ते हैं अपन, पहले लाइट को सेलेक्ट करते हैं और लाइट को डिलीट कर देते हैं अपन। तो आप ऑब्जेक्ट मोड में आइए, लाइट को पकड़िए, लाइट को कर दीजिए डिलीट। अब नई लाइट कैसे लगाऊंगा मैं, आपको शिफ्ट ए प्रेस करना है, ठीक है ना। ऐसा लाइट में जाना और यहाँ पे आपको देना है सनलाइट। तो ये बड़ी अच्छी सनलाइट आपने यहाँ से यहाँ तक प्लेस कर ली और बता दीजिए सनलाइट अंदर आ जाना चाहिए घर के अंदर। तो सन हमारे पास में यहाँ लगा हुआ है ऐसा, और सन की जो लाइट है ना ये विंडो से ऐसी अंदर जा रही है, दिख रहा हो आप यहाँ पर, ये सन थोड़ा सा ऊपर रखेंगे, विंडो लाइट हम नीचे रख लेंगे ऐसा करके। और इसका आउटपुट व्यू पोर्ट पर देखने के लिए हम शेडिंग में चले गए और हमने यहाँ ऐसा कुछ करा तो हमको आउटपुट जो है वो शेडिंग में मिल जाएगा देखने को। ये देखो बड़ा ही अच्छा हमको यहाँ पर दिख रहा है ना ऐसा। तो ये हमारे पास जम गया पूरा अच्छे से आउटपुट। नाउ विंडो में से लाइट अंदर आ रही है और मेरे पास में लगभग मेरा सीन जो है वो कंप्लीट है। अब मुझे बारी आती है कि मैं इसको रेंडर कैसे करूँ। अगेन आप व्यू में जाओ, कैमरे में जाओ और आप बोलो एक्टिव कैमरा, तो यहाँ पर कैमरा आ गया यहाँ पर, ठीक है ना। सो फाइनली लाइट लगाने के बाद में आप जो है ना व्यू पोर्ट शेडिंग पे जब क्लिक करेंगे ना तो आपको आपका आउटपुट व्यू पोर्ट पे डायरेक्टली दिखने लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि लाइट का आउटपुट कितना परफेक्ट आ रहा है और बढ़िया आ रहा है। अब इसको फाइनल रेंडर करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, टॉप में रेंडर मेनू दिखेगा और जैसे हम रेंडर इमेज पे क्लिक करेंगे तो हमारा एक अलग ही विंडो में पूरा एक रेंडर आउटपुट निकल के आएगा। हालांकि ये थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन टाइम लेने के बाद में हमको परफेक्ट आउटपुट देगा कि हमारा जो लाइट है, जो शेड है और जो लाइटिंग का फ्लो ज़मीन पे पड़ रहा है वो, और जो हमारे टेक्सचर्स है ना, एवरीथिंग हमारा परफेक्ट आ जाएगा। तो ये एक बहुत ही सिंपल और इंटरेस्टिंग स्टेप है जहाँ पर हम लोग सिंपल एक सीन बना करके देन उस पर टेक्सचर वगैरह करके और लाइट्स को प्लेस करके सीधे हम डायरेक्ट व्यू पोर्ट में आउटपुट देख सकते हैं। और उसके बाद में अगर हमको जैसे फाइनल आउटपुट भी सेव करना है तो हम रेंडरिंग पे जाके एक फाइनल आउटपुट का रेंडर निकाल कर उसको भी सेव कर सकते हैं। इस तरीके से आप लोग अपने बड़े इंटरेस्टिंग 3d आउटपुट बना सकते हैं। ओके।